जय हिंद दोस्तों, अपकमिंग सिविल सर्विसेज और सीडीएस को ध्यान में रखते हुए History की सीरीज़ में ये दूसरा वीडियो है। लास्ट के वीडियो में हमने एंशिएंट History के कुछ क्वेश्चन को डिस्कस किया और इसी सीरीज़ को आज कंटिन्यू करेंगे। और आज जो हम टॉपिक कवर करेंगे इसमें अशोकन एडिक्ट्स होंगे। आपको पता होगा रिसेंटली सिविल सर्विस में क्वेश्चन भी पूछा गया इस टॉपिक से। इसी क्वेश्चन को मैंने थोड़ा मॉडिफाई किया ताकि सारे जो इंपॉर्टेंट स्थल हैं अशोकन एडिक्ट से रिलेटेड वो याद हो जाए। इसके बाद जो सेकंड सवाल मैंने लिया ये भी अगेन अशोकन एडिक्ट्स के ऊपर है और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्योंकि ये न्यूज़ में भी था। इसके बाद बात करेंगे हम महाजनपद के अंदर ही जो हर्यंका डायनेस्टी का कॉन्सेप्ट है इसे समझेंगे। और अगला सवाल होगा इंडो ग्रीक्स के ऊपर। इंडो ग्रीक्स काफ़ी इंपॉर्टेंट टॉपिक है एंशिएंट History के अंदर। और इसके बाद हम बात करेंगे कनिष्क के बारे में, यानी, यानी कनिष्क के बारे में बात करेंगे, यानी कुषाण वंश के बारे में समझेंगे। दोस्तों लेक्चर बहुत ध्यान से आपको समझना है और जितने भी एक्स्ट्रा एडिशनल पॉइंट मैं बता रहा हूँ उन सभी चीज़ों को नोट डाउन करते हुए चलना है, because जो इंपॉर्टेंट पॉइंटर्स हैं वो तो यहाँ कवर होंगे ही। इसके अलावा कई सारे प्रीवियस ईयर क्वेश्चन एक ही टॉपिक से होते हैं, तो उन एक्स्ट्रा पॉइंट्स को भी मैं कवर करता हुआ चलूँगा। सो, पहला सवाल देखिए, कंसिडर द फॉलोइंग पेयर्स। यहाँ पे हमें चार पेयर्स दिए गए हैं और लेफ्ट साइड में जो अशोकन एडिक्ट्स हैं इसके बारे में दिया गया है और स्टेट कौन सी है ये आपको बतानी है। तो पहला है यहाँ पे धौली ओडिशा, दूसरा है येरागुड्डी, या कई जगहों पे येरागुड्डी स्पेलिंग थोड़ी चेंज हो सकती है। ये है आंध्र प्रदेश, रामपुरवा झारखंड में, कालसी कर्नाटक में। आपको बताना है कि कौन कौन से यहाँ पे करेक्टली मैच हैं, one and two, two and three, three and four या फिर वन एंड फोर, यानी दो करेक्टली मैच है, दो इनकरेक्टली, बिकॉज ऑप्शंस इस तरीके से सेट किए गए हैं जिनमें दो ही पेयर करेक्ट दिखाया गया है। दोस्तों इसी तरीके का सवाल सिविल सर्विसेज 2022 में भी पूछा गया था, बस चेंजेज ये थे कि कुछ साइट के नाम मैंने बदल दिए हैं और इसके अलावा पैटर्न कुछ ऐसा था कि कितने पेयर सही है, वन पेयर टू पेयर, इस तरीके से पूछा गया था। तो थोड़े चेंजेस मैंने किए हैं। दोस्तों क्वेश्चन के सोर्स की बात करें तो क्लास सिक्स NCERT के chapter seven Ashoka the emperor who gave up the war में देखने को मिल जाएगा। तो जब भी हम अशोक के बारे में पढ़ते हैं, मौर्यन सम्राट अशोक के बारे में जो मौर्य साम्राज्य से अपना संबंध रखते थे, तो इनके एडिक्ट्स काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण हो जाते हैं, बिकॉज ये फर्स्ट किंग थे इंडियन सब कॉन्टिनेंट में जिन्होंने एडिक्ट्स के माध्यम से, एडिक्ट्स का मतलब होता है किसी ठोस सरफेस यानी, अ, किसी सॉलिड सरफेस में, अ, खास करके पत्थरों में जो, अ, उत्कीर्णन किया जाता है, यानी जिनके माध्यम से लिखा जाता है ताकि लंबे वर्षों तक ये प्रिजर्व करके रखा जा सके और जो, अ, राजा की मुख्य बातें थी, जिन बातों को राजा शामिल करना चाहता था, वो सभी चीज़ें देखने को मिलती हैं। तो आपको ध्यान होगा सिक्स सेवन्थ एट्थ की कंप्लीट NCERT मैंने पढ़ा दी है और प्रत्येक चैप्टर के साथ प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को भी डिस्कस किया है। इसके अलावा कुछ बातें जो NCERT के अंदर नहीं थी बट हमारे एग्जाम के परस्पेक्टिव से इंपॉर्टेंट थी, उन सभी चीज़ों को भी मैंने एडिशनली कवर किया हुआ है। तो मैंने आपको बताया है कि History और ज्योग्राफी साथ-साथ चलती है, यानी अगर आपको मैप के विषय में क्लैरिटी है तो काफ़ी अच्छे से आप काफ़ी बेहतर ढंग से History को समझ पाएंगे। तो अगर बात करें अशोकन एडिक्ट्स की, तो आपको क्लैरिटी होनी चाहिए कि मौर्यन एम्पायर के अंदर जो अशोकन एडिक्ट्स हैं उनमें कोई किन किन क्षेत्रों में कौन कौन से एडिक्ट देखने को मिलते हैं। जैसे अगर यहाँ पे हम देखें बिहार में तो लुम्बिनी है, लुम्बिनी नेपाल वाले रीजन में। इसके अलावा जो रामपुरवा है ये भी अगेन बॉर्डर में बट बिहार स्टेट के अंदर है। और इसके अलावा पाटलिपुत्रा जरूर आपने नाम सुना होगा। इस तरीके से एक जौगोड़ा है काफ़ी फेमस उड़ीसा के अंदर, जौगोड़ा और धौली, राइट। अगर साउथ में आए तो येरागुड्डी देखिए आंध्र प्रदेश में देखने को मिलेगा, ब्रह्मगिरी और मास्की कर्नाटक में देखने को मिलेंगे। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट साइट्स हैं, अशोकन एडिक्ट्स हैं, अशोकन एडिक्ट्स के साइट्स हैं जो आपको ध्यान में होने चाहिए। सो दोस्तों जो धौली है, धौली और जौगोड़ा ये ओडिशा में देखने को मिलेंगे, यानी ये पेयर बिल्कुल करेक्टली मैच है। येरागुड्डी आंध्र प्रदेश में ये भी करेक्टली मैच है। रामपुरवा झारखंड में ये गलत है, बिहार के अंदर है। और कालसी कर्नाटक कहा गया जो कि बिल्कुल गलत है, कालसी उत्तराखंड में देखने को मिलेगा। ये देखिए कालसी, तो इंडिया के पर्सपेक्टिव से देखें तो one of the northern side because Mansehra, Shahbazgarhi ये सब तो भारत के अंदर नहीं है। सो दोस्तों यहाँ पे वन और टू करेक्टली पेयर्ड मैच है और थ्री और फोर करेक्टली मैच नहीं है। तो हमारा करेक्ट आंसर होगा option A one and two only. प्रत्येक सवाल को आपको पहले खुद से अटेम्प्ट करना है। नाउ नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, ये क्वेश्चन सीडीएस में भी पूछा गया है, सीडीएस का भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है और सिविल सर्विसेज का भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन को मैंने इसलिए लिया है बिकॉज इस सवाल का जो आंसर है वो काफ़ी ज़्यादा न्यूज़ में था। In the relief structure reign Ashoka यानी किंग अशोका इज मेंशन्ड, यानी जो रिलीफ स्ट्रक्चर है जिसमें ये बातें लिखी गई हैं, यानी किंग अशोका का जिक्र किया गया है, ये ओनली इंस्क्राइब्ड पिलर इंस्क्रिप्शन है अशोका का। यानी कहने का मतलब क्या है कि इकलौता इंस्क्राइब्ड पिलर इंस्क्रिप्शन है ये, और रेनियो अशोका यानी किंग अशोका का जिक्र इस पिलर इंस्क्रिप्शन में देखने को मिलता है। आपको बताना है कि ये किस अशोकन स्कल्पचर इंस्क्रिप्शन की बात की जा रही है, सांची के अंदर, अमरावती में, कंगनहल्ली में या फिर अजंता में। सो दोस्तों ये द हिंदू की न्यूज़ है और कई न्यूज़ आर्टिकल्स के द्वारा कवर भी किया गया। सन्नति जो कि एक एंशिएंट बुद्धिस्ट साइट है, ये फोकस में आई है ट्वेंटी ईयर्स के बाद। In fact archaeological survey of India ने ही प्रयास किया है कि यहाँ पे कंजर्वेशन वर्क चलाया जाए और uh, सभी चीज़ें बेहतर ढंग से चलें। तो ये देखिए साइट है और ये जो साइट है कनगनहल्ली यानी जो सन्नति है ये कनगनहल्ली सन्नति के अंदर ही आता है और कर्नाटक के अंदर है ये। तो ध्यान रखिए कि ये ओनली इंस्क्राइब्ड पिलर इंस्क्रिप्शन देखने को मिलेगा, राइट। तो चूंकि ऑप्शन में सन्नति नहीं है इसलिए हमारा करेक्ट आंसर होगा कनगनहल्ली। तो लोकेशन भी ध्यान रखिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। इसके अलावा ये दोनों पॉइंट्स, यानी एक सवाल एक पॉइंटर तो सीडीएस के अंदर पूछा गया था, एक सिविल सर्विसेज के अंदर, तो मैंने दोनों को मर्ज करके क्वेश्चन फ्रेम किया है, राइट। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है ये, ध्यान रखिए। दोस्तों मैंने अशोकन एडिक्ट्स पर सेपरेट वीडियो बना दी है ऑलरेडी, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप जाएंगे हिस्ट्री प्लेलिस्ट में तो उन सभी वीडियोस को एक्सेस कर सकते हैं। तो यहाँ पे मेरा सवाल आपसे ये है कि किस मेजर रॉक एडिक्ट में कलिंग वॉर का जिक्र देखने को मिलता है, यानी कलिंग युद्ध के विषय में बात की गई है। कौन सा मेजर रॉक एडिक्ट है ये? दोस्तों अगले सवाल की ओर बढ़ने से पहले कुछ इंपॉर्टेंट पिलर एडिक्ट्स के बारे में मैं आपको बता दूं। रुमिन देई पिलर एडिक्ट का नाम ध्यान रखिए। रुमिन देई पिलर एडिक्ट जो है वो लुम्बिनी के अंदर है। लुम्बिनी आपको पता होगा जहां गौतम बुद्ध का जन्म हुआ था। और रुमिन देई पिलर एडिक्ट के बारे में ये इंपॉर्टेंट बात आपको ध्यान रखनी है कि रुमिन देई पिलर इंस्क्रिप्शन के अंदर ये मेंशन किया गया है कि अशोका ने लुम्बिनी को विजिट किया है। लुम्बिन, लुम्बिनी यानी जो रुमिन देई का पार्ट है। और तो ये बात ध्यान रखिए, इस तरीके से क्वेश्चन फ्रेम हो सकता है कि किस इंस्क्रिप्शन में इस बात का जिक्र है कि अशोका ने लुम्बिनी को विजिट किया है। और इसके बाद जो है अशोका ने एग्जेम्प्ट भी कर दिया था लुम्बिनी के लोगों को कि टैक्सेज आपको कम देने हैं। इस तरीके से भी कुछ इंपॉर्टेंट बातें ध्यान रखनी है। इसके अलावा एक और मैंने यहाँ पे लिखा है और वो है मास्की इंस्क्रिप्शन के बारे में। तो ये जो मास्की इंस्क्रिप्शन है ये फर्स्ट एडिक्ट है अशोका का, जिसमें अशोका के स्वयं के नाम की बात की गई है। देखिए आपको पता होगा कि जो अशोकन एडिक्ट्स है इनमें डायरेक्ट अशोक का नाम नहीं देखने को मिलता, बल्कि पियादस्सी जिसे प्रियदस्सी कहा जाता है। देखिए मैंने आपको कई बार बताया है कि जो संस्कृत के टर्म्स हैं इन्हें पाली या प्राकृत भाषाओं में इनकी फॉर्म चेंज हो जाती है। जैसे प्रियदस्सी है तो पियादस्सी रहेगा, धर्म को धम्म कहा जाएगा, राइट। इस तरीके से थोड़े टर्मिनोलॉजी चेंज हो जाती है। तो पियादस्सी वर्ड देखने को मिलता है। लेकिन कुछ ऐसे अशोकन साइट्स भी हैं जिनमें अशोक के स्वयं का नाम, जो कि अशोक है ऑब्वियसली, इस बात का जिक्र भी देखने को मिलता है। वैसे वो चार साइट्स ही हैं, एक तो मस्की है, मास्की इंस्क्रिप्शन, और ये फर्स्ट एडिक्ट है अशोका का जिसमें अशोक के स्वयं का नाम का जिक्र किया गया, यानी अशोक की बात की गई है। इसके अलावा तीन और हैं। दूसरा है ब्रह्मगिरी जो कि कर्नाटक के अंदर है, तीसरी साइट है गुज्जर जो कि एमपी के अंदर है, और चौथी साइट है नेट्टूर, नेट्टूर आंध्र प्रदेश में। ये चार साइट्स ही हैं जिनमें अशोक के स्वयं का नाम यूज हुआ है। दोस्तों नाव अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। महाजनपद एरा के अंदर ही हर्यंक डायनेस्टी देखने को मिलेगी और जो मगध साम्राज्य जो कि सबसे शक्तिशाली साम्राज्य था महाजनपद में से, उसी में से हर्यंक साम्राज्य सबसे पहले उभर करके आता है। तो दो स्टेटमेंट यहाँ पे आपको दिए गए हैं, इसके बेसिस पे आपको आंसर करना है कि कौन कौन से स्टेटमेंट्स यहाँ पे सही हैं। पहला कथन है Ajatashatru founded the new capital at Pataliputra situated on the confluence of river Ganga and Son. देखिए इन क्वेश्चन का सोर्स भी सिक्स सेवन एट की NCERT से ही है, ज़्यादातर सवाल वहीं से पूछे जाते हैं और इसके आने वाले सीरीज में कुछ क्वेश्चन हम थीम्स के भी लेंगे। दूसरा स्टेटमेंट है Bindusara was the founder of Haryanka dynasty. तो क्या जो न्यू कैपिटल स्थापित की गई थी पाटलिपुत्रा में, ये गंगा और सोन नदियों के संगम पर अजातशत्रु के द्वारा स्थापित की गई थी। और दूसरा कहा जा रहा है कि हर्यंक वंश के संस्थापक बिंदुसार थे।
दोस्तों यहाँ पे दोनों ही स्टेटमेंट्स जो हैं वो गलत हैं, तो करेक्ट आंसर हमारा ऑप्शन डी है, नीदर वन नोर टू। तो सही स्टेटमेंट क्या है समझ लेते हैं। देखिए अगर बात करें हर्यंक डायनेस्टी की, तो हर्यंक डायनेस्टी के फाउंडर का नाम बिंबिसार था, ना कि बिंदुसार। फिर ये बिंदुसार कौन थे? तो बिंदुसार देखिए बात की जा रही है हर्यंक वंश की, लेकिन बिंदुसार जो है वो अपना संबंध रखते थे मौर्य वंश के साथ। मौर्य वंश के राजा अशोक का नाम अब जिसका अभी अभी हमने काफ़ी ज़्यादा जिक्र किया, तो अशोक के फादर का नाम था बिंदुसार, ना कि बिंबिसार। तो ये थोड़ा कंफ्यूजन का स्कोप था, इसलिए मैंने इस तरीके से स्टेटमेंट फॉर्म किए। तो ध्यान रखना है आपको बिंदुसार, और इनका नाम माना जाता है इसलिए पड़ा because जब ये बॉर्न हुए थे तो आ, इनके बॉडी में कुछ स्पॉट थे, बिंदु थे, इस तरीके से आ, कुछ स्टोरीज हैं इस पर बेस्ड। तो बिंदुसार जो है वो मौर्य वंश से संबंध रखते थे। तो ऐसे भी आप ध्यान रख सकते हैं कि फादर ऑफ अशोक, राइट। लेकिन अगर हम हर्यंक डायनेस्टी की बात करें, हर्यंक डायनेस्टी जो फर्स्ट डायनेस्टी थी आ, मगध में, मगध साम्राज्य में आने वाली, तो हर्यंक डायनेस्टी के फाउंडर का जो नाम है वो था बिंबिसार। और बिंबिसार के फिर सन है अजातशत्रु, और अजातशत्रु के सन है उदयन। तो तीनों के बारे में मैं आपको इंपॉर्टेंट फैक्ट बता दे रहा हूँ। तो जैसा कि हमने बात की बिंबिसार फाउंडर हैं हर्यंक डायनेस्टी के, इनके कई सारे मैट्रिमोनियल अलायंसेज हैं, जैसे कौशला देवी से इनका विवाह होता है जो कि प्रसेनजीत की बहन होती हैं। तो ये सब कुछ मैंने ऑलरेडी कवर किया है, महाजनपद वाले वीडियो को आप रेफर करेंगे तो ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स वहाँ पर देखने को मिल जाएंगे, राइट। इसके अलावा और भी हैं, जैसे अपने ये, ये आई थिंक सीरियस में क्वेश्चन भी पूछा गया है, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है। ये अपने रॉयल फिजिशियन जीवक को भेजते हैं उज्जैन। आ, उस टाइम पे उज्जैन के जो राजा होते हैं महाजनपद में, आ, वो होते हैं प्रद्योत। तो प्रद्योत जो कि उज्जैन के राजा हैं, तो बिंबिसार जो कि मगध के राजा हैं वो अपने फिजिशियन जीवक को भेजते हैं उज्जैन, क्योंकि वो जो राजा है प्रद्योत ये जॉन्डिस से ग्रसित होते हैं, इस वजह से ये अपने फिजिशियन को भेजते हैं। तो ये बातें हैं। इसके अलावा बात करें अगर अजातशत्रु की, so Ajatashatru was the son of Bimbisara, जैसा कि मैंने आपको बताया बिंबिसार के ये सन है। और इसके अलावा माना जाता है कि ही ऑल्सो मेट बुद्धा, क्योंकि ये भरहुत इंस्क्रिप्शन में देखने को मिलता है, meeting about Ajatashatru and Gautam Buddha, right. इसके बाद हमने इनके सन की बात की, सबसे पहले हमने बिंबिसार की बात की, बिंबिसार के बाद आते हैं अजातशत्रु, और अजातशत्रु के सन होते हैं उदयन। तो उदयन ही वो हैं जिन्होंने पाटलिपुत्र नगर की स्थापना की, और जो कि गंगा और सोन नदियों के कॉन्फ्लुएंस में है, राइट। और ये काफ़ी स्ट्रेटजिक लोकेशन थी पाटलिपुत्रा। तो यहाँ पे जो हमारे स्टेटमेंट्स हैं, पहला अजातशत्रु के बारे में कहा गया, जी नहीं, अजातशत्रु नहीं बल्कि Udayin founded the new capital. और जो दूसरा स्टेटमेंट है बिंदुसार के बारे में कहा गया, ये भी बात गलत है, Bimbisara was the founder of Haryanka dynasty. तो यहाँ पे थोड़ा कंफ्यूजन का स्कोप था, तो ये दोनों ही बातें गलत हैं। करेक्ट आंसर है हमारा option D, neither one nor two.
ये सारे एक्स्ट्रा पॉइंट आप जरूर नोट करते हुए चलिए। क्वेश्चन आप देखेंगे प्रीवियस ईयर के तो इन्हीं पॉइंटर के इर्द गिर्द आपको देखने को मिलेंगे। दोस्तों अगर आपने मेरी महाजनपद वाली वीडियो को डिटेल में कवर किया था तो एक क्वेश्चन का आंसर आप कमेंट बॉक्स में करिए, और वो सवाल ये है, who was the founder of Nanda dynasty, Nand वंश के संस्थापक कौन थे। अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं। इंडो ग्रीक्स के बारे में आपको स्टेटमेंट दिए गए हैं और बताना है कि कौन-कौन से यहाँ पे करेक्ट स्टेटमेंट है। पहला कथन है, मिलिंद या Menander was converted to Buddhism by Nagarjun, has been identified in Buddhist text Milinda Panho. यानी जो पुस्तक है मिलिंद पन्हो, जो कि एक बुद्धिस्ट टेक्स्ट है, आ, इसी टेक्स्ट के अंदर मिनेंडर के बुद्धिज्म में कन्वर्ट करने की बात कही गई है और जो कि नागार्जुन के द्वारा कन्वर्ट देखने को मिलते हैं। और दूसरा कहा जा रहा है Indo Greeks were the first ruler to issue gold coins in India, यानी भारत में स्वर्ण मुद्राएं जारी करने वाले फर्स्ट रूलर्स जो हैं वो इंडो ग्रीक्स थे। दोस्तों अगर हम बात करें इंडो ग्रीक्स की, तो इंडो ग्रीक के जो one of the first ruler होते हैं उनका नाम होता है मिलिंद। मिनेंडर होता है असल में, बट जैसा कि आपको पता है इंडियन वर्जन में मिलिंद कहा जाता है, because मैंने बताया पाली लैंग्वेज जो है इनमें वर्ड को चेंज, वर्ड थोड़े चेंज देखने को मिलते हैं, इस वजह से जो मिलिंद है ये पाली वर्जन है मिनेंडर का। अब ये जो मिनेंडर किंग होते हैं इनकी खुद की कैपिटल होती है, कैपिटल होती है सकाल। आप मैप में देखेंगे अगर सकाल तो आपको देखने को मिलेगा। और ये देखिए यहाँ पे मैंने ऑप्शन में नागार्जुन लिखा है, ये बात गलत है, नागार्जुन नहीं बल्कि नागसेन के द्वारा ये कन्वर्ट किए जाते हैं बुद्धिज्म में। और ये जो इंपॉर्टेंट बुक है मिलिंद पन्हो, बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बुक है ये, सिविल सर्विसेज में डायरेक्टली दो बार पूछा गया है, I think KBC में भी काफ़ी ऊंची अमाउंट में पूछा गया था। तो इस बुक का नाम जरूर ध्यान रखिए, मिलिंद पन्हो। ये जो बुक है ये डील करता है, जैसे ये वर्ड अगर आप देखें पन्हो तो कई सारे बुक्स में आपने देखा होगा, खास करके पाली भाषा की जो पुस्तकें हैं उनमें पन्हो वर्ड देखने को मिलता है। तो जो मिलिंद पन्हो है ये असल में स्टोरी है, और ये जो स्टोरी है ये क्वेश्चन के फॉर्मेट में लिखा गया है। मिलिंद के द्वारा सवाल पूछे जाते हैं बुद्धिज्म से संबंधित और इन सवालों का उत्तर दिया जाता है नागसेन के द्वारा, और फाइनली उत्तर से प्रभावित होकर के कन्वर्ट हो जाते हैं ये बुद्धिज्म में, जो कि किंग होते हैं मिनेंडर, इंडो ग्रीक रूलर होते हैं, राइट। तो फर्स्ट स्टेटमेंट देखिए गलत है, because यहाँ पे नागार्जुन की बात कही गई है, लेकिन ये नागसेन है। नागार्जुन के बारे में भी मैं आपको बता दूं दोस्तों, एक बात जो आपको नोट करनी है नागार्जुन से संबंधित कि ये ऑब्वियसली महायान बुद्धिस्ट से संबंध तो रखते ही हैं, इसके अलावा आपको जो सबसे इंपॉर्टेंट बात ध्यान रखनी है वो ये कि he was the founder of Shunyavada philosophy. Shunyavada philosophy, Shunyavada philosophy Buddhism के अंदर ये कॉन्सेप्ट है, और जो कि बात कही जाती है कि जो वर्डनेस है यही अल्टीमेट रियलिटी है, अल्टीमेट ट्रूथ है। तो इनके फाउंडर जो है वो नागार्जुन है। तो डायरेक्ट क्वेश्चन पूछा गया है कई बार एग्जाम्स के अंदर कि जो फिलोसॉफी है दो नाम है इसके एक्चुअली, दोनों नाम आप नोट कर लीजिए। पहली तो माध्यमिका है, दूसरी शून्यवाद। दोनों सेम फिलोसॉफी है, दो नाम से जानी जाती हैं। या तो आप माध्यमिका फिलोसॉफी कह लें या फिर कई बार ऑप्शन में शून्यवाद कह दिया जाता है। तो शून्यवाद फिलोसॉफी के फाउंडर कौन है? नागार्जुन। और इनका टाइम पीरियड आप देख सकते हैं 150 से 250 एडी लगभग माना जाता है। तो इस तरीके से हम कह सकते हैं कि क्योंकि नागसेन वाला जो टाइम पीरियड है ये काफ़ी पहले का है। सो इस बात को आप ध्यान रखिए कि Nagarjuna was the founder of Madhyamika philosophy या फिर शून्यवाद फिलोसॉफी। तो पहला स्टेटमेंट यहाँ पे गलत है। दूसरा देखिए कहा जा रहा है Indo Greeks were the first ruler to issue gold coins in India. तो ये बात बिल्कुल सही है, भारत में स्वर्ण मुद्राएं जारी करने में इंडो ग्रीक्स को प्रथम श्रेय दिया जाता है। देखिए यहाँ पे केवल बात की गई इशू करने की, अगर हम large number of gold coins की बात करें तब तो ऑब्वियसली गुप्ता का नाम आएगा, बिकॉज हमने देखा है गुप्ता पीरियड में बहुत सारी स्वर्ण मुद्राएं देखने को मिलती हैं, जिनसे हम अंदाज़ा लगाते हैं कि जो ट्रेड है, जो इकोनॉमी है, ये काफ़ी ज़्यादा फ्लरिश कर रही होगी। और इसी वजह से गोल्डन एज भी कहा जाता है, आपने सुना होगा एंशिएंट हिस्ट्री का गोल्डन एज गुप्ता पीरियड को माना जाता है। तो पहला स्टेटमेंट यहाँ पे गलत है, दूसरा सही है, इस वजह से करेक्ट आंसर हमारा ऑप्शन बी होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए। सो ये क्वेश्चन भी प्रीवियस ईयर से इंस्पायर्ड है, मैंने थोड़े मॉडिफिकेशन किए हैं बिकॉज कुछ एक्स्ट्रा पॉइंट्स मुझे बताने हैं। Who among the following scholars were contemporary of Kanishka, यानी कनिष्क के समकालीन, यानी कनिष्क के टाइम पीरियड में ही मौजूद कौन-कौन से स्कॉलर्स थे? अश्वघोष, वसुबंधु, वसुमित्र, कालिदास, नागार्जुन। और बताना है आपको इनमें से कौन-कौन से जो स्कॉलर हैं वो कनिष्क के टाइम पे मौजूद थे। दोस्तों इस सवाल का सही उत्तर ऑप्शन ए है one three and five. Ashwaghosh मौजूद थे, वसुमित्र थे और नागार्जुन थे। तो डिस्कस करते हैं वन बाय वन। लास्ट के लेक्चर में भी हमने अश्वघोष की बात की थी, आपको ध्यान होगा, और मैंने आपको बताया भी था कि अश्वघोष कनिष्क के टाइम पे मौजूद थे। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, आपको ध्यान रखना है। हमने पुस्तकों की बात की थी, अश्वघोष के द्वारा जो सबसे फेमस पुस्तक लिखी गई है वो है बुद्ध चरित। बुद्ध चरित के अलावा और दो किताबें लिखी गई हैं, कौन-कौन सी वो दो किताबें हैं आपको कमेंट करके बताना है। दोस्तों सेकंड अगर बात करें वसुबंधु की तो इस पर हम सेपरेटली डिस्कस करेंगे। पहले बात करते हैं वसुमित्र की, बिकॉज वसुमित्र जो है वो कनिष्क के टाइम पे मौजूद थे, ना कि वसुबंधु। तो वसुमित्र के बारे में आपने अगर ध्यान से बुद्धिस्ट काउंसिल्स को पढ़ा है, जो बुद्ध समितियां हुई थी बुद्धिस्ट काउंसिल, इनमें फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल के अंदर आप देखें तो फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल जो है वो कनिष्का के टाइम पे हुई थी, राइट। कहाँ पे हुई थी? कुंडलवन में, कुंडलवन कश्मीर में। ये पॉइंट आपको जरूर ध्यान होना चाहिए कि फोर्थ बुद्धिस्ट काउंसिल किनके टाइम पे हुई थी। और थर्ड आप बताइए कमेंट बॉक्स में कि थर्ड बुद्धिस्ट काउंसिल किस किंग के पेट्रोनाइज करने पर हुई थी। और फोर्थ का मैंने आपको बता दिया कुंडलवन कश्मीर के अंदर हुई थी, और किनके नेतृत्व में हुई थी तो वसुमित्र के नेतृत्व में हुई थी। तो इस वजह से ऑब्वियसली ये कनिष्क से अपना संबंध रखते हैं, कनिष्क के दरबार में देखने को मिलेंगे, तो इस वजह से थर्ड करेक्ट है। और फिफ्थ अगर हम यहाँ पे देखें नागार्जुन, तो अभी मैंने आपको बताया नागार्जुन के विषय में, नागार्जुन ने शून्यवाद फिलोसॉफी दी है जिसे माध्यमिका स्कूल कहा जाता है।
तो इस वजह से यहाँ पे वन, थ्री और फाइव हमारे आंसर में शामिल होगा, जो कि एक ही ऑप्शन में। देखिए मैंने ऑप्शन इस तरीके से सेट किए हैं कि अगर यहाँ पे आप केवल कालिदास को एलिमिनेट करते हैं तो करेक्ट आंसर निकल करके आ जाएगा, बिकॉज कालिदास अपना संबंध रखते थे गुप्ता डायनेस्टी से। काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, कई बार एग्जाम्स के अंदर पूछा गया है। अगर स्पेशली किंग की बात करें तो चंद्रगुप्त सेकेंड विक्रमादित्य से। लास्ट के लेक्चर में भी हमने डिटेल, डिटेल में डिस्कस किया था कालिदास की पुस्तकों के विषय में। दोस्तों ना बात करते हैं वसुबंधु की। बहुत ध्यान से आपको समझना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स यहाँ पे मैं आपको कुछ बताने वाला हूँ। देखिए वसुबंधु की अगर बात करें तो ये कंटेम्परेरी पर, ये जो समकालीन थे, कंटेम्परेरी थे, वो चंद्रगुप्त फर्स्ट के थे। चंद्रगुप्त फर्स्ट, अगर आपने गुप्ता एम्पायर पढ़ी है तो आपको ध्यान होगा कि चंद्रगुप्त फर्स्ट जो है वो समुद्रगुप्त के फादर थे, या one of the founder Chandragupta को माना जाता है चंद्रगुप्त फर्स्ट को। वैसे गुप्ता डायनेस्टी के अगर फाउंडर आपसे सवाल में पूछा जाए तो आपको श्री गुप्त ही टिक करना है। तो यहाँ पे अगर हम बात करें वसुबंधु की, तो इनका जो सबसे, जो सबसे प्रमुख योगदान है वो ये माना जाता है that he was the founder of Yogacara school. ये बात आप जरूर नोट कर लीजिए, वसुबंधु और इनके भाई, इनका, इनके भाई का नाम होता असंग, ये दोनों ब्रदर्स मिलके योगचार स्कूल, जो कि बुद्धिज्म के अंदर ही फिलोसॉफी है, योगचार स्कूल के फाउंडर होते हैं। तो दोस्तों ये अपना संबंध रखते हैं एंशिएंट इंडिया के अंदर पेशावर से, और ये फिलोसोफर है, इन्होंने अभिधर्म पर भी कमेंट्री लिखी है। ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट बात है कि इनकी जो कमेंट्री है वो अभिधर्म पर देखने को मिलेंगी। इसके अलावा सर्वस्तिवाद और स्वतांत्रिक स्कूल के पर्सपेक्टिव से भी इन्होंने जो पुस्तकें लिखी हैं वो तो हैं ही। तो अगर आपने UPSC के सिविल सर्विसेज के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन देखा होगा तो कई बार पूछा गया है कि जो सर्वस्तिवाद हैं या जो सौतांत्रिक हैं ये किन स्कूल के अंदर देखने को मिलेंगी, तो ऑब्वियसली बुद्धिस्ट, बुद्धिज़्म के साथ इनका संबंध है। तो ये बात मैंने बता दी कि after his conversion to Mahayana Buddhism along with his brother Asanga, he was one of the main founder of Yogacara school. तो मैंने जानबूझ करके क्वेश्चन को इस तरीके से फ्रेम किया है बिकॉज वसुबंधु वसुमित्र में बहुत ज़्यादा कंफ्यूजन होता है। अगर हम एक साथ इसे डिस्कस कर लेंगे तो ये चीज़ें आपको लंबे समय तक ध्यान रहेंगी। तो वसुमित्र के बारे में मैंने आपको बता ही दिया, बट वसुबंधु भी हमने अलग से डिस्कस किया। तो अगर आपको ध्यान है वसुबुन वसुबंधु और असंग के विषय में हमने बात की दैट ही ये दोनों, इन दोनों ने मिल करके योगचार स्कूल की स्थापना की है। योगचार स्कूल के ये फाउंडर हैं, जो कि बुद्धिज़्म के अंदर ही फिलोसॉफी देखने को मिलेगी। इनफैक्ट वसुबंधु का काफ़ी अहम योगदान है। इमैनुअल कांत की जो फिलोसॉफी है वो वसुबंधु से इंस्पायर्ड मानी जाती हैं। दोस्तों वैसे अगर कनिष्क के विषय में पूछा गया है तो कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको ध्यान होने चाहिए। जैसे कनिष्क जो है, he was the founder of Shaka era.
राइट। और मैं ये मैंने आपको याद रखने के लिए बताया है, लास्ट में यहाँ पे दोनों में ही शक देखने को मिलेगा, खास करके जब आप इंग्लिश में लिखें तो ये देखिए। तो आपको ध्यान रखना है कि शक शक एरा के जो फाउंडर हैं वो कनिष्क हैं और कब से ये देखने को मिलेगी 78 एडी में। यहाँ पे आपको कंफ्यूज नहीं करना है, यहाँ हम बी सी ई की बात नहीं कर रहे हैं, 78 एडी की बात कर रहे हैं। और आप कमेंट बॉक्स में ये बताइए विक्रम एरा कब फाउंड की गई थी, किंग का भी नाम बताना है और ईयर भी बताना है। तो ये हमने कनिष्क की बात की। इसके अलावा कुछ और बातें हैं कनिष्क से संबंधित, जैसे इनकी जो कैपिटल है यही कई बार पूछ ली जाती हैं। तो जो कैपिटल है वो पेशावर, अगर उस टाइम के हिसाब से देखें तो नाम था पुरुषपुर, पुरुषपुर प्राचीन नाम है पेशावर का, राइट। ये कैपिटल थी कनिष्क की। इसके अलावा कनिष्क ने बुद्धिज़्म, ऑब्वियसली बुद्धिज़्म में काफ़ी प्रमुख योगदान दिया है। और इनफैक्ट एक बात जो सबसे इंपॉर्टेंट है आपको ध्यान रखनी है कि बुद्धिज़्म के अंदर दो स्कूल ऑफ थॉट माने जाते हैं, हीनयान और महायान। तो हीनयान तो लेसर स्कूल है यानी प्राचीन है, और महायान न्यूअर है हीनयान के मुकाबले। तो महायान जो है वो कनिष्क के टाइम पे ही फ्लरिश करती हैं, ये बात भी आप ध्यान रखिए। तो अगर कनिष्क से संबंधित पर्सनालिटीज़ की हम बात करें तो अश्वघोष, वसुमित्र और नागार्जुन, ये तीन संबंध रखते हैं। इसके अलावा एक और आप ऐड कर लीजिए चरक। चरक का नाम आप, आपने काफ़ी ज़्यादा सुना होगा, तो फेमस फिजिशियन जो है वो चरक, ये भी कनिष्क से, कनिष्क के दरबार से अपना संबंध रखते थे। करेक्ट आंसर यहाँ पे ऑप्शन ए है। दोस्तों इस वीडियो में इतने ही सवाल डिस्कस करते हैं। नेक्स्ट पार्ट में हम इसी तरीके से एंशिएंट हिस्ट्री की सीरीज़ को कंटिन्यू करेंगे और इसके बाद जल्द ही मिडिवल हिस्ट्री और अन्य सेक्शन को भी कवर करेंगे। दोस्तों अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।